हेलो दोस्तों, मोटिवेशनल टेल्स में आपका स्वागत है आज की कहानी का टॉपिक है 21 वी सदी का सबसे बड़ा द्यागत है एक सिक्षिका रात के खाने के बाद छात्रों द्वारा किये गए हुमवक की जाच करने लगी उसके पती स्मार्टफोन के साथ घूम रहे हैं और अपना पसिंददा गेम कैंडी क्रश चागा खेल रहे हैं आखरी नोट पढ़ते समय पतनी आसों से रोने लगती है यह देख कर उसके पती ने पूछा प्रिये तुम रो क्यों रही हो, क्या हुआ पतनी, कल मैंने अपने पहली कक्षा के चात्रों को मेरी इच्छा विशय पर कुछ लिखने का होंवग दिया था पती, ठीक है, लेकिन तुम रो क्यों रही हो पतनी, आज आखी नोट चेक करते समय मुझे रोना आ रहा है पती, उत्सुक्ता से, नोट में ऐसा क्या लिखा है जो तुम्हें रोना आ रहा है पतनी, एप्लिकेशन पढ़ने लगती है सुनो, मेरी चाहत स्मार्ट फोन बनने की है मेरे माता पिता को स्मार्ट फोन बहुत पसंद है उन्हें स्मार्ट फोन की इतनी परवा होती है कि कभी-कभी वो मेरी परवा करना भी भूल जाते है मेरे पापा जब ओफिस से ठके हुए आते हैं तो उनके पास स्मार्ट फोन के लिए समय होता है लेकिन मेरे लिए नहीं जब मेरे माता पिता कोई महत्पून काम कर रहे होते हैं और स्मार्ट फोन बज रहा होता है तो एक ही घंटी के भीतर वे फोन अटेंड करते हैं इतना ध्यान तो मुझपर भी कभी नहीं देते भले ही मैं रो रहा हूँ वे मेरे साथ नहीं बलकि अपने स्मार्ट फोन पर गेम खेलते हैं जब वे अपने स्मार्ट फोन पर किसी से बात कर रहे होते हैं तो वो कभी मेरे बात नहीं सुनते भले ही मैं कुछ महत्पून बात बता रहा हूँ तो मेरी इच्छा एक स्मार्ट फोन बनने की है नोट सुनकर पती भावुक हो गया और पत्नी से पूछा यह किसने लिखा है पत्नी हमारा बेटा ग्याजट फाइदे मंद हैं लेकिन वे हमारी असानियों के लिए हैं ताकि परिवार और परिजनों के बीच प्यार खत्म नहूं बच्चे अपने साथ और आसपास जो भी घडित होता है उसे देखते और महसूस करते हैं बाते उनके दिमाग पर हमेशा के लिए प्रभाव डाल कर अंकित हो जाती हैं दोस्तो आईए आज से संकल्पित हो कि हम इस बात का पूरा ध्यान रखेंगे कि हमारे बच्चों का ध्यान रखेंगे ताकि वे कभी भी किसी गलत धारना के साथ ना बड़े हो उम्मीद करती हूँ ये छोटी सी बात आप लोग को बहुत अच्छी लगी होगी वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक करिए दोस्तों और बच्चों के साथ इसे शेर करिए और चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब करके ही जाईएगा थैंक्स पॉर लिस्निंग